Welcome बच्चों, BA part first year, paper first, Indian philosophy. इस पेपर में हम आस्तिक संप्रदाय की श्रेणी में मीमांसा दर्शन पर हम चर्चा कर रहे थे। अभी तक मीमांसा दर्शन में हमने मीमांसा की प्रमाण विचार और प्रामाण्यवाद के सिद्धांत पर हम चर्चा कर चुके हैं। आज मीमांसा की तत्व मीमांसा पर हम विशद रूप से चर्चा करेंगे। मीमांसा दर्शन जो है वो वस्तुवादी और बहुतत्ववादी यानी अनेकवादी है। वस्तुवाद का यहाँ तात्पर्य है कि सृष्टि की रचना का जो नियम है वो कर्म नियम, कर्मों के नियम के अधीन ही सृष्टि की रचना हुई है, क्योंकि सृष्टि जो है वो जीवात्मा यानी मनुष्य के कर्मों के अनुसार होती है। ठीक है, तो मीमांसा दर्शन में उनके तत्व विचारों में हम जगत, आत्मा और मोक्ष संबंधी विचारों पर हम विस्तृत रूप से अध्ययन करेंगे। तत्व विचार में सबसे पहले आया उनका जगत संबंधी विचार कि मीमांसा दर्शन में जगत और उसके सारे विषयों को सत्य माना गया है, जिसका परिणाम यह होता है कि मीमांसक जो है बौद्धों के शून्यवाद और क्षणिकवाद और अद्वैत वेदांत के मायावाद के ये कटु आलोचक रहे हैं। प्रत्यक्ष ज्ञान को यथार्थ मानने के कारण इन्होंने जगत और उसके सारे विषयों को सत्य माना है। प्रत्यक्ष जगत के अतिरिक्त मीमांसा दर्शन आत्मा, स्वर्ग, नरक, वैदिक यज्ञ के देवताओं का भी स्वीकार करते हैं। इन्होंने परमाणुओं की सत्ता को भी माना है। परमाणु जो है आत्मा की तरह ही नित्य माने गए हैं और यहाँ पर जो इनका परमाणुवादी विचार है वो वैशेषिक दर्शन के विचार से कुछ कुछ मिलता जुलता है। अंतर बस इतना है कि मीमांसा दर्शन परमाणु को ईश्वर के द्वारा संचालित नहीं मानते, जबकि न्याय वैशेषिक ने परमाणु को ईश्वर के द्वारा संचालित माना है।
मीमांसा के अनुसार कर्म के जो नियम हैं, उनके द्वारा ही परमाणु में गति आती है, जिसका परिणाम यह होता है कि जीवात्मा को कर्म फल भोग कराने योग्य संसार बन जाता है। ठीक है? इसके अलावा मीमांसा दर्शन में ये माना गया है कि संसार जो है इन तत्वों से बना है, एक तो शरीर या योगायतन, जिसमें आत्मा अपने अपने पूर्व कर्मों का भोग करती है। दूसरा ज्ञानेंद्रियाँ और कर्मेंद्रियाँ, जो सुख दुख के भोग के साधन हैं। तीसरी बाह्य वस्तुएँ, जो भोग के विषय हैं। तो मीमांसा में ईश्वर का कोई प्रयोजन नहीं पड़ता। कुछ मीमांसक जो हैं, वैशेषिक की तरह ये परमाणुवाद को तो मानते हैं, परंतु अंतर केवल ये है कि वो ईश्वर के द्वारा संचालित नहीं है। कर्मों का जो स्वाभाविक नियम है, उनके अनुसार ही वे प्रवर्तित होते रहते हैं। मीमांसा सृष्टि और प्रलय को भी नहीं मानता। वो कहते हैं कि ये जगत जो है हमेशा वर्तमान है। कुछ भट्ट मीमांसक हैं, कुमारिल और भट्ट के बारे में हमने अभी पढ़ा था, दो ही मीमांसक हैं जिन्होंने अपने अपने विचार प्रमाण मीमांसा में रखे थे। भट्ट मीमांसक जो हैं वो द्रव्य, जाति, गुण, क्रिया, अभाव, इन पांच पदार्थों को मानते हैं और वैशेषिक के नौ द्रव्यों के अतिरिक्त अंधकार और शब्द को भी द्रव्य में मानते हैं। इस तरह से तत्व विचार की दृष्टि से मीमांसा दर्शन वस्तुवादी कहलाता है। मीमांसक वेद वाक्यों को प्रत्यक्ष से भी बढ़कर मानते हैं। वे स्वर्ग, नरक, अदृष्ट आदि अनेक तत्वों को मानते हैं जो अतीन्द्रिय विषय होने के कारण अनुभवगम्य नहीं है, यानी उन्हें अनुभव के द्वारा हम नहीं जान सकते हैं। आत्मा के संबंध में मीमांसा दर्शन का विचार जो है बहुत कुछ न्याय वैशेषिक दर्शन से मिलता है। आत्मा के संबंध में मीमांसक कहते हैं कि चेतना जो है आत्मा का स्वभाव नहीं वरन गुण है। चेतना को आत्मा का आगंतुक गुण माना है इन्होंने। आत्मा जो है वैसे अपने स्वभाव से अचेतन होती है, तो फिर उसमें चेतना कहाँ से आती है? इस प्रश्न का उत्तर इन्होंने न्याय वैशेषिक की तरह ही दिया है कि आत्मा का संपर्क जब मन इंद्रियों से होता है तब आत्मा में चेतना का संचार होता है।
इसी तरह मोक्ष की अवस्था में भी आत्मा जो है सभी विशेष गुणों से रहित ही रहती है। इसी कारण कहा जाता है कि मोक्ष की अवस्था में आत्मा जो है चेतना शून्य हो जाती है। इस तरह मीमांसा के आत्मा संबंधी विचार न्याय वैशेषिक से काफ़ी मिलते जुलते हैं। मीमांसक आत्मा को अमर मानते हैं। वे कहते हैं कि आत्मा की न उत्पत्ति होती है और न ही विनाश होता है। आत्मा हमारी बुद्धि और इंद्रियों से भी अलग है। आत्मा नित्य है, जबकि बुद्धि और हमारी इंद्रियाँ जो है अनित्य है। आत्मा को इन्होंने स्वप्रकाशमान माना है, इसलिए आत्मा को आत्मज्योति भी कहा जाता है। आत्मा करता है, एजेंट है यानी भोक्ता है यानी एंजॉयर है और ज्ञाता यानी नोअर है। तो मीमांसा का आत्मा संबंधी विचार जैन दर्शन के आत्मा संबंधी विचार से भी मिलता है। जैमिनी ने आत्मा की सत्ता को प्रमाणित करने के लिए कोई तर्क ही नहीं दिया है। उन्होंने कर्म का फल भोगने के लिए ही एक नित्य आत्मा के अस्तित्व को माना है। मीमांसा मानती है कि मृत्यु के बाद हमारी आत्मा जो है शरीर को त्याग करके परलोक में अपने कर्मों का फल सुख दुख पाने के लिए विचरण करती है। ठीक है, आत्मा को इन्होंने अनेक माना है और अपने धर्म और अधर्म की भिन्नता के कारण आत्मा को इन्होंने अनेक माना है। आत्मा के सुख दुख भी इसी कारण ही अलग अलग होते हैं। आत्मा में मुख्य रूप से नौ गुण होते हैं: सुख, दुख, इच्छा, प्रयत्न, द्वेष, धर्म, अधर्म, संस्कार और बुद्धि। अब आत्मा का ज्ञान कैसे होता है? तो प्रभाकर जो है वो न्याय वैशेषिक तरह आत्मा को ज्ञान को आत्मा का एक गुण मानते हैं। आत्मा ज्ञाता है और ज्ञाता के रूप में वो प्रकाशित भी होती है। प्रत्येक ज्ञान में त्रिपुटी यानी ज्ञाता, ज्ञेय और ज्ञान को प्रकाशित करने की क्षमता होती है। इसी तरह से कुमारिल जो है ज्ञान को आत्मा का परिणाम मानते हैं। वे कहते हैं कि जैसे ही आत्मा पर विचार किया जाता है वैसे ही ये बोध हो जाता है कि मैं हूँ। इसके विषय के रूप विषय के रूप में आत्मा का ज्ञान हो जाता है कि मैं हूँ। इस तरह से इन्होंने आत्मा संबंधी विचार अपने रखे। ईश्वर के संबंध में इनका मत है कि इन्होंने अपने दर्शन में ईश्वर को गौण स्थान दिया है। जैमिनी ने तो ईश्वर का कहीं उल्लेख ही नहीं किया है। संसार की सृष्टि के लिए धर्म और अधर्म का पुरस्कार और दंड देने के लिए ईश्वर को मानना हमारी भूल होगी।
मीमांसा जो है देवताओं को बलि प्रदान करने के लिए कल्पना करते हैं। देवताओं को केवल बलि को ग्रहण करने वाले के रूप में ही माना गया है। उनकी उपयोगिता केवल इतनी है कि उनके नाम पर होम किए जाते हैं। इसलिए मीमांसा अनेकेश्वरवादी भी है, क्योंकि इन्होंने एक नहीं अनेक देवताओं को माना है। परंतु सच पूछा जाए तो मीमांसा को अनेकेश्वरवादी मानना भी भूल है। देवताओं का अस्तित्व केवल वैदिक मंत्रों में ही माना गया है, विश्व में उनका कोई काम नहीं है। देवताओं और आत्माओं के बीच में क्या संबंध है यह भी उन्होंने स्पष्ट नहीं किया है, ना ही उन्होंने देवताओं को कोई स्वतंत्र सत्ता दी है, ना ही इन्हें उपासना का विषय माना है। ये कहते हैं कि यदि ईश्वर को वेदों का निर्माता माना जाए तो वेद जो है वो संदिग्ध हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि वेद जो है वो अपौरुषेय हैं, वे स्वयं प्रकाशक और स्वतः प्रमाणित हैं और ये आदर्श पुरुष कहे जा सकते हैं। इसलिए मीमांसा को निरीश्वरवादी भी माना गया है। परंतु बाद के जो मीमांसा के अनुयायी हैं उन्होंने ईश्वर को स्थान दिया है। उन्होंने ईश्वर को कर्म फल, कर्मों का फल देने वाला और कर्मों का संचालक कहा भी है। इसका कारण यह है कि सृष्टि के अभाव में भी ईश्वर को माना जा सकता है। मीमांसा दर्शन वेद पर आधारित है। वेदों में ईश्वर का पूरी तरह से संकेत है, इसलिए ये मानना कि मीमांसा अनीश्वरवादी है, ये बात असंतोषजनक मालूम पड़ती है। ठीक है, आगे इन्होंने एक अदृष्ट शक्ति का सिद्धांत रखा है, शक्ति और अपूर्व का सिद्धांत, जो कार्य कारण के संबंध पर आधारित है। कार्य कारण के संबंध के विषय में ही इन्होंने शक्तिवाद को माना है। ये एक नई विचारधारा है जो शक्ति और अपूर्व के नियम पर आधारित है। ये कहते हैं कि जगत के सभी कार्यों के मूल में एक अदृश्य शक्ति होती है जिसके बिना कोई भी काम नहीं होता। जैसे अग्नि में जलाने की शक्ति है, है ना, बीज में अंकुर प्रस्फुटित करने की शक्ति है, शब्दों में अर्थ बोधकता की शक्ति है, प्रकाश में भासित करने की शक्ति है और कारण में अदृश्य शक्ति मानना इसलिए भी ज़रूरी है कि बिना उसके हम इस बात की उत्पत्ति नहीं कर सकते हैं कि कहीं कहीं कारण वर्तमान रहने भी पर भी कार्य की उत्पत्ति नहीं होती। ये कहते हैं कि सभी चीज़ों में कुछ न कुछ उत्पन्न करने की या क्रिया उत्पन्न करने की शक्ति होती है और ये शक्ति जो है एक अलग पदार्थ है जो सभी में पाया जाता है।
परंतु नैयायिक जो हैं इस अदृश्य शक्ति को नहीं मानते हैं। वे कहते हैं कि बिना इसे माने भी इस समस्या का समाधान हम कर सकते हैं, यानी बाधा नहीं रहने पर भी कारण कार्य को उत्पन्न करता है और बाधाएं रहने पर नहीं उत्पन्न करता। मीमांसक इसके आक्षेप में कहते हैं कि तब तो न्याय मत के अनुसार कार्य की उत्पत्ति के लिए कारण के अलावा और कुछ वस्तु भी आवश्यक माननी पड़ेगी, फिर अंतर क्या रहेगा? यदि और कुछ मानना ही है तो अभाव पदार्थ में क्रिया उत्पादक शक्ति मानने के बदले भाव पदार्थ में ही वह शक्ति क्यों न मानी जाए। तो इस अदृश्य शक्ति के सिद्धांत के द्वारा मीमांसा एक बड़ी समस्या का समाधान करते हैं। जैसे जब कर्म का अस्तित्व ही नहीं रहेगा तो आज का किया हुआ कर्म इसी जीवन के बाद परलोक में कैसे फलित होगा? तो मीमांसा कहती है कि इस लोक में किया हुआ कर्म जो है वो एक अदृष्ट शक्ति का प्रादुर्भाव करता है, यानी उत्पत्ति करता है, जिसे हम अपूर्व कहते हैं। यह कर्म का फल भोग करने की शक्ति है जो समय पा करके फलित होती है। तो कर्म फल का व्यापक नियम यही है कि लौकिक या वैदिक सभी कार्यों के फल जो है संचित होते हैं। अपूर्व का सिद्धांत भी उसी का ही एक अंश है। ठीक है, तो ये सिद्धांत, ये मत जो है अपूर्व का, ये प्रभाकर ने हमारे समक्ष रखा है। आज हम इतना ही करेंगे, कल हम इनकी मीमांसा के धर्म संबंधी विचारों पर चर्चा करेंगे। Okay, thank you.